अस्सलाम वालेकुम मुझे ये कहते हूँ बहुत खुशी हो रही है कि मैं अपने सारे कर्जदारों को जो कस्बाती वाड, सर्वोदै, सपना, मुल्ला वाड, काकदी वाड, फेस पार्क, संजैनगर, तारफडिया, स्टेशन रोड, बरूच, डड़ाल, सूरत, बड़ोदा, एहमदाबाद मेरे सारे कर्जदार का कर्ज़ा पूटल होता है तीन करोड 81 लाक रुपे मैं उन सारे कर्ज़दारों को आज से, इसी वक्स से, कर्ज़े से, माफी दे रहा हूँ एक बात मेरे दिलों में बहुत बड़ी लगी हुई है कुछ दिन पहले मैं नमाज के लिए मस्जीद में गिया नमाज में पहली सब मेरे साथ एक बंदा खड़ा हुआ था उस बंदे न मुझसे एक लाक रुप्य का कर्ज लिया हुआ था कर्ज या हसना वो सर्म के मारे मुझे देखके पहली सब से निकल कर बाहर चला गया यह बात मुझे गवारा ना हो ही मेरा दिल अभी तक यह चीज को लेके रूता है मैं अपने होस ववास में मेरे सारे कर्जदारों को कर्ज से माफ़ी दे रहा हूँ और उनके हक में दुआ करता हूँ कभी उनके पैसा हलत ना आए तो किसी के कर्ज लिए अल्ला मुझनेगार की भी मदद फरमाए और मुझे भी सिरालत मुस्तकिम पर जिन्दे की जिने की तुफिक अता फरमाए मैं भी गुनेगार हूँ अल्ला से अपने गुनाहों की माफ़ी मान दे अल्ला उसके फत्ल कर्म से मुझ गुनेगार को माफ़ परमाए और सच्चासी के रसुल बना दे और सही मानों में मुसल्मान होके जिना वाला बना दे और इसलाम पर जिन्दा रखे इमान पर मौत दे दे मुसल्मान बन के मनने वाला बना दे और मुसल्मान बन के हस्र के मेदान में उटने वाला बना दे मैं तै दिल से उस सक्स का सुक्र गुजार हूँ जिसने मेरी आंको को निए अल्ला मुझे माफ करे अल्ला मेरी और और अमत महमद्य की मदद फरमाए अगर मुस्से आपका दिल दुखा हो तो मुझे माफ कर देरा अल्ला आफिस